वेलकम बैक टू चैनल दोस्तों आप देखरें गेट इंस्टॉल आज की इस एक वीडियो में हम करवाने वाले पापा की परी को डिकाब होना इस साथ में आप लोगों के इस लिए एक लेकर आए गिववे तागेट आशी जी बताइंगा शी जी क्या तारगेट रखे लोगो बिले 1200 लाइक इस वीडियो पर साथ में आप लोगों को इस चैनल को सब्स्राइब करना है एक कमेंट ब्रॉप करना है और आपको अपनी गाड़ी से रिलेटेड एक स्टोरी शेयर करते हुए यह लिखना है कि आपको जोरत क्यू है इस काम की फ्री ओफ कॉस्ट हम आपकी इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना हम सारा प्रोसीजर उसी के अंदर आपको बताएंगे आज से आई हुई कुछ पीछे की वीडियोस के अंदर मैंने अपनी गाड़ी को यानि बिलो को एक बार देख लो क्या पताब का मन कर रहा है देखने वह पीछे उसे करवाया अपनी गाड़ी के अंदर बहुत अच्छी माइलच पा रहा हूं या फिर कह सकते हो मेरी जो जेव है वह मुझे बहुत पॉकेट फ्रेंडी लग रही है उसे करवाने के बाद आज बार ही है अपनी पापा की परी को करवाने का रिसेंटली हमने सर्विस करवाई है उसकी व बजकीन करते हो हम आपको एक्षुली दिखाएंगे कि बिफॉर इस्काम को कराने के और आफ्टर इसकाम को कराने के एक्षिली में क्या डिफरेंस आता है विदी हलप और यह सथ फ्रेम शावड़त जी यह बिजनस रन करते हैं का इडियस क्या है वन्स अगेन एक बर ब्री आप एनर के अंदर आपके गाड़ी के परफॉर्मेंस ओवरॉल चेंज हो जाएगी काम कराने के बाद फर्स एक्सलिटर प्रड़ेस्ट करेंगे अपनी गाड़ी का रिजल्ट्स आपको तरुंत मिलेंगे ऐस सच कुछ नहीं कि आप 10-15 किलमेटर गाड़ी चलाएंगे उसके मैं उन सभी का बहुत बहुत शुक्रिया करता हूं यही रीजन है कि आज आशी जी और मैं इस चीज़ को बिफोर और आफ्टर करके कुछ क्लियर करने आया हूं दूसरी गाड़ी के सिनेरियो में मैंने आपको बाद में बताए था कि काफी लोग ने परसनेली भी पूछा तो जिस किसी ने भी पूछा है मैंने हर किसी को अपना जवाब भी बताए था कि येस मैंने डिफ्रेंस देखा मुझे मेरी गाड़ी का इंजन स्मूद लग रहा है मेरी गाड़ी का थ्रॉटल रिस्पॉंस इंक्रीज हो गया है इवन मेरे को फर्क दिखाए पनी गाड़ी क्या है सफिशेंट है क्यों है उसका रीजन ही है एक्जॉस और 17 लगाने के बाद हमारी गाड़ी अगर आज भी 120 चल रही है दो या धाई रुपे किलोमेटर तो आपके साफ से जादा मेंगी तो नहीं नहीं को स्कैन करेंगे उसके क्या इंपूर्स आरे हमको वह आपको श स्टार्ट कितनी देर के लिए स्टार्ट करेंगे मैं चाहता हूं आप और देंस को यह भी बता दो थोड़ा उसका टेंप्रेचर मेंटेन हो जाए अराउंड 80 डिग्री सेल्सिस के असपस आजए दो से तीन मिट के लिए बस उसके बाद हम आपको एक मेजरमेंट देकर एक दिस्काउंट थोड़ा काम हो जाता है क्योंकि आने जाने का टाइम मेनेजमेंट प्लस फ्यूल का कॉस्टिंग वह भी हमको मेंटेन करना है वह पर लोगों के मेरे पास फोन आये उन्होंने पूछा क्या शोटी देते हैं क्या गैरेंटी देते हैं कि हमारा मालेज बढ़े करती है यह सारे फेक्टर बिलकुल तो दोस्तों इदर आप देख सकते हो हमारी बैटरी वोल्टेज जो है तेरा पॉइंट दो इसके असपास आरी है और पिम हमारी फिलाल जीरो दिखा रहा है देखो हमने कर्दी स्टार्ट एक हजार ग्यास सुक्षामरी आर पिम है तो आ दो दोटन के तरह पिम हो तरह बाऊज के अदर नहींतर उतना दोटना फिल चॉंग हो तरह जाएगा गाडि है जपनी घाड़ी घड़ी घडए शाड़-सॉब एक तरह रहे जारी है इसके हसाब से एर जारी है इसके हई परसंट उन्हारा हो गया सपोस करीए 14 बारठ संट एक दाली बंढ़ पूरेंगा मैलेज़ बढ़ बंढ़ है कि यए मैलेज बढ़ इसने आज शुडाइब विए हुआरिंगा समय कर विए से कर दो है वहां है उतना बीज पिंद फ्रॉटलर्मकिमाहिट क्से अचेख मुदाइक गारी ऐफ इंडाने बहल जाएके कि हुशने कि गाडी में वेक्यूम कितना है गाडी कि स्पीड कितनी हेगी एंपी हेगी एक्सलेटर क्या है गाडी यप जब चला रहे हैं कितने ग्राम पर किलोमेटर की कारभन डाइक्सलाइग रिलीस कर रही है CO2, हाँ, पूरी जर्नी की एवरेज, पता लगीगी, इंस्टेंट की एवरेज मिल रही है, वो पता लगीगी, अगर इडलिंग कंडिशन पे खड़ी रहेगी, तो एक घंटे के अंदर 1.3 लीटर फ्यूल कंजूम करेगी इस टाइम पे, और गाड़ी का लोड है, इंजिन प होगी, लोड कम होगी, थ्रोटल इंपुट एंड आइडलिंग आर्पीम, प्लस आपको माइलेज केल्कुलेट करके बताएंगी, स्क्रिंशोट लेके यही है, लगा देता हूँ, गाड़ी का खुलेंगे, थ्रोटल मोड़ी का हॉस, उसके बाद करते हैं, गाड़ी को पर क अगर आप ट्रोटल बोड़ी क्लीन करा ने चाहते हैं, अब आप देख लो ने प्रेकर रहा है, और आपको जड़ा रिजल्ट दिखा देता है, क्या मिलता हमें अपनी थ्रोटल बोड़ी साफ करने के बाद, रिसेंटल गाड़ी सर्विस होई है, देखो उसके बाद हमें यह मिला है गाड़ी में से, यह जो भी गन निकल रहा है, यह उपर-उपर की लेयर है, अभी अब अंदर उंगली डाल के साफ करेंगे, तो इससे और गन निकलेगा, परसनल पॉइंट बटाओं तो यह पहले अटक काफी रहा था, थ्रोटल बोड़ी आफ्टर भी क्लीन द यह पाइप जो हमारा जा रहा है, इससे लगाने का रीजन क्या है? प्रेट लगाने का रीजन यह है कि बाहर के डस्टी एर है वो अंदर ना जाए, जैसे लास्ट टाइम आपने वीडियो में चेक करते हैं गैस का प्रेशर हमने क्या रखा था वन फॉर्टी के असपस रख आप हम यह करती है काम हम आपको प्रोपर कागजब पर समझाते हैं तो आपको समझ जाएगा असवानी सब्सक्राइब आप जैसे हैं किस टैम मशीन इतनी वोल्टेज ले रही है इतनी एम्पेर ले रही है मशीन का टेंपरेचर इतना है गी टाइमर हो गया क्याश का फ्लो पहले इस पूरे तीसमेट के प्रोसेस को होने देते हैं बाकी रही बात इसकी इसको बबलर बोलते हैं यह तरह का सेफ्टी वॉल्व का काम करता है गाड़ी के अंदर कोई एक्स्ट्रा गैस ना जाए यह कुछ और ना जाए सेकंड लिए से पता लगता है का मशीन चल रही है काड़ी में काम हो रहा है चल दोस्तों अभी भी किसी का डाउट यह है कि इस काम को कराने की ज़रत का एक बर ब्रीफ ले ले लेते हैं यानि समझ लेते पूरे प्रोसेस को यह सिलेंडर है यह पिस्टन है आउटलेट वॉल्व है इनलेट वॉल्व है पार्क पुलड़ है के अंदर अगर डीजल इंजन की बात करें तो नोजल का काम करती है जहां पर डीजल स्प्रे होता है अब जब यह पिस्टन नीचे होगा अपने एंड पोजिशन पर होगा तो 11 वॉल्यूम एसक करेगा एक अब होता क्या है गाड़ी जब चलती है फ्यूल बहन होता है तो इसका वॉल्यूम है वो कम हो जाएगा गाड़ी ने तो 11 वॉल्यूम की ही एसक करनी है लेकिन कंप्रेशन जो इसकी इस पॉइंट पर होनी है वह क्यों क्यों कि वॉल्यूम उसका कम हो गया सपोस्कर ही पहले जो लेंथ थी हमारी अगर 10 मिलीमीटर की थी कार्बन की लियर बाद यह 9.8 यहां फिर 9.7 रहे जाएगी तो जो कमशन इस पहले वाले पॉइंट पर और यह उसको बोलते हैं प्री इगनिशन पॉइंट मतलब एक्चुल कमशन होने ते पहले ही कमशन होगी उसका रहता है जो प्रॉपर आउट पूट होता है वील्स की उपर नहीं मिलत कही कही केसैस अपने यहां उंगे कि 7000 गाड़ी चली हमारे रहे समय होेंले में लेमन लाइग बात करें तो टो वाल जाम होने का कारण हमे एक है केան बार्च की लेएर में कारण जम जाती है वो जब प्रॉपर लिजिगोंगा अगर शर्षाइब प्रzes मिंस्च wiping आपको नहीं पता है अगर डिसल नहीं बन पारी तो क्या होगा नौकिंग साउंड बन जाएगी डिसल प्रिंकल होता है अलग लग जगे वह बंबाड हो जाता है परफॉर्मश नहीं रहर ऐवरीज नहीं मिलेगी एक भी चीज ठीक हो जाती हो सारे अचिज एक बोची हो जाती है इस केटेगरी के बीच में अगर कोई भी इंजन है आपके बास वो डिकार्बोनाइज हो जाएगा इवन अगर मेरे पास कूटी हो बाइक हो बिल्कुल वो भी हो जाएगा हो चुक है काम दोस्तो हमारा पूरा मशीन हो चुके बंद इसको लगा देते हैं हमारी जितनी भी क्य यह सकते हो निकला उसका रीजन किया है कि जो गाड़ी के पहले कह गती है तो यह निकलता था आपने आज तक अभी ऐसा कुछ नोटेस किया हो शाया कभी भी कभी भी नोटेस क्या कारण नहीं थी अब क्या है कि के में चुक्ता आइब श्यूक्स दंसे बंग रहा है तो नहीं निकलती है वह थंडी होती है तो वह जितना यादा मौश्टर अच्छी हो रही हो तनी गैस की क्वालिटी अच्छी है पहले नापते हैं इसकी एवरेज जो हमें क्या मिल रही है यहां पर उसके बाद हम एक बर दिखा देंगे आपको इसका पूरा का फ्लो कितना आ काफी अच्छेगा से किलो मिटर अलोई समने सेम साइस के लगाए अप ग्रेड़ेड नहीं है मालेज और कमफर्ट दोनों सेम रहेगा तो इसका मतलब यह सीदा-सीदा गाड़ी को मैं रोड्स पर ड्राइव करूंगा ले जाकर ट्राफिक बहुत बेसिक रहेगा यानि कर दिया मैंने वहाँ सेरीच्ट चलो चलते हैं नापते हैं हमारी जनी कितने किलो मेटर की और कितने अवरेज्ज दीच्विए M 이번 in m with दिखात है जो हमने साइध कीलोमेटर के ट्रिप में two में प्र जट्रिबर सेने आपने एक्टान म् ड्राइविंग करकर मिलती है इसके अलावा गर मैं और अच्छे तरीके से निकालना चाहूं तो मुझे ब्रेम टू-ब्रेम टेस्ट करना पड़ेगा जैसे कि अशी जी ने मुझे बताया प्रोपर हमें पूरा ऊपर तक डकन की टॉप तक गाड़ी को बना पड़ेगा और उ यहां पर हम इंजन लोड से लेके फ्यूल फ्लो तक की बात करूं तो वह आप देख सकते हो कितना रहा है और यह आइडल खड़ी रहेगी तो आशीची गलत तो नहीं कहा रहा हूं कि वन पॉइंट फाइंट सिक्स के आसपास था पहले है ठीक है अब उसको मिनिमाइज हो है और इंजन का लोड आप देख सकते हो कितना है हमारा 22 के आसपास का हमारा इंजन लोड है जब यह आइडल सिचुएशन पर है तो पहले था राउंड 25.5 के आसपास ही ठीक है भी मिनिमाइज हो गया इंजन थंडा जल रहा है ठीक है यह लोड नहीं है आर पिम भी इसके 8 50 के आसपास है जो आइंजिक पहले 900 पार थी थे पहले थे पहले फॉटल पॉइशन 16.5 क्योंकि एक स्टेंडर आई इससे कम हो नहीं सकता है तो 16 के आसपास हमारा जो फ्रॉटल रिस्पॉंस है वो है 16.5 यह ही तो नहीं कर रहा है जा तक मेरा मनाशी जी आपके इसाप से ह आप लोकल डेली इसे शेहर के अंदर आप अगर 16 मिल रही है उससे आद आप क्या लेंगे और अबेसली बताओ अगर इसे हम हाईवे पे ले जाते तो विकेंड चीव इवन मोर दें 20 टायर की हवा आप एक्सपरेशन कैसी है हाड है सॉफ्ट है वह मैटर करती चीजी जितन जो एक्सेलेरिशन था वह बहुत ज़दा हाड था जो मिरये क्लेरिशन वह बहुत चूश्जज्जिक एपें बहुत होब जादा बहुत ऑसम तरहे से लेघी कोड़ी बहुत ऑसले ने तरवा चुके अच्छी अगर कोई आपको कॉंटेक्ट करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते आप तरीका बता सकते हैं अगर कोई वाट्साप परना चाहते हैं तो 8054-321733 कॉल्स दोनों पर ही है वाट्साप सेकंड नमबर पर कोई हमारे पास यह आता है तो 20% उसको कूपन कौन सा यूज करना पड़ेगा तो अगर यूज करते हो तो आपको 20% मिल जाएगा जो भी आए वीडियो देखके वीडियो एक बार फोन पर शोकेस करें कहां यह वीडियो देखके आए अच्छी चीव कर सकते हैं यह मैलेज एक क्रेक्ट करना चाहूंगा यह नौन इसी था एस टाइम पर इस टाइम पर अगर इसी ऑन रखते तो कितनी अच्छीव होती थोड़ा ब्रॉप कर सकते हैं कि यह लेकर तो आपको बसक्राइब कर सकते हैं अगर आप पेट्र गाडी लाते हैं तो परसेंट नहीं है थ्रोटल बॉड़ी प्रमान लीजी अगर आप डीजल गाडी लाते हैं तो 20 परसेंट इसी के साथ ही दोस्तों बताना आपको वीडियो कैसी लगी बाइद वैद व में आपको कमेंट डॉब करना है नीचे आपकी गाड़ी के साथ और साथ में आपको क्यों चाहिए डिकाबनाइस की सर्विस आशीर जी आएंगे आपके पास या फिर कई मिडल में हम रख सकते हैं हम आएंगे लाइव या फिर हम मैं आने वाली वीडियो के इंदर आपको जल कैसी लगी मैंने अपने रिजर्ट देख लिए हैं क्या मिलते मुझे आपने देखा जैसे आशी जी ने भी बताया और आप में से अगर बहुत सारे लोग पड़े लिखे मेकैनिकल हैं तो वह जानते होंगे मैं चाहूंगा आप शेयर कर दो आप कहां का गए उस काम को करने तो जैसे कि आप जानते हो परफॉर्मेंस ओरियेंट कराते हो चाहिए आप माइलेज ओरियेंट कराते हो दोनों चीजों में इंसान को हो सकता है वहां रहकर नहीं में कई से इधर उदर आप डाउन करना पड़े उसकी कंवेंस कोस्टिंग भी काफी जादा आ सकती है तो इ यस एक ऐनि एक सब्सकी करा है या सब के लिए रखा है निए फॉर वील कोई भी विल वूर हो उसके लिए ने इस लगवे को रखा हुआ तो बाखी बताना आपको इस ढومनारा कैसे लागा कि यह कर पा रहे कूंकि आशी जी क्रिए पर आपको भी कम से कम उस चीज का एक्चुल बेनिफिट पता चले और यह बेनिफिट हो ही बता पाता है जिसने यूज करियो उस चीज को जिसने एक्चुली में उसके रिजल्ट देखे हो इसी के साथ ही दोस्तों इस वीडियो का एंड करने से पहले मैं आपको अप्रोच करना चाहूंगा आईए अपनी गाड़ी की मालत बढ़वाईए और बढ़ावा दीजिए से मनी से फ्यूल को करते इस वीडियो को यह कहीं एंड कि सो मुछ वी बाड़ा देश वीडियो हम मिलता आप से नेक्स वीडियो में सब तक के लिए पीस आओ